जी बड़ा दुर्भाग्य है वो एक केस से दूसरा कैसे इस पीमारी में बढ़ता जाता है तो जैसे ही पता लगा बापजू जनेक साथ धानियों और चारू संचालन के जो प्लोज कॉंटेक्ट में लोग रहे और उसको छिपा लेते हैं लोग उसके कारण के इस निशित बढ़ जाते हैं तो अगनी मेरा जोगी सन्योग से सबी ठीक होने योग हैं और वोगी जाएंगे और तैयारियों में पूरे उस शेत्र को कॉंटेंड करके उसकी सैनिटाइजेशन, वागिंग, इस्प्लेइंग, डीडीडी, बिलिचिंग में सक्किया जा रहा है सगन अवियान करना पड़ता है वहां बिल्कुल उसको जो जियोगरेक्कल कॉंटेंड कर दिया गया है कि आप लोग मकावा दमनबाधित करते हैं जो करते हैं फिसकल कॉंटेंड में वह है और प्रति दिल सुबर साम जाके स्टेटस चेक आप डोर कर रहें रात को वहां पे प्रटेंट के लिए बस के गए जी को जो लेके प्रटेंट में और प्याज से कर दो जी 94 पेशेंट्स लाके जब वह बिद्याले में रखे गए थे नबोदय के 17 वास में और अभी उन लोगों का टेस्ट हो रहा है अगा 50 लोगों का सिर्फल लिया जा चुका है और वो क्वारांटाइम में रहेंगे जब रिजर्ट आने के पश्याद के परिशिद परिवार के है जी इतने में नगे पुछत रहें अभी जो आज के चार हो गए उर्क दो थे उर्शीद एकूंगे भाई आज इनि पॉर्ण नहीं पॉर्ण पॉर्ण पॉल्टिव मरीज आज 16 हो जाएंगे कि यहार में सबसे ज़्यादा सोला कोरोना के मरीज सीवान में पाए गए हैं जिसमें छे मरीज पहले और दस की संख्या दो दिन में बढ़ी है ऐसे में सीवान में जिला प्रसासन बढ़ती संख्या को देख कर काफी सजग हो गया है कल देर रात रगुनातपुर परखंट के पंजवार गाउं के 95 लोगों को बस के मादयम से सीवान के कोरेंटाइन सेंटर में भरती किया गया जिसमें 50 लोगों के सेंपल को जाच के लिए भेज जा गया है ऐसे में लगतार बढ़ रही कोरोना पोजीटिव मरीजों की संख्या सीवान जिला प्रसासन के लिए परिसानी बनती जा रही है अगर जल नहीं इस पर काबू नहीं पाये गया तो इस्तिती भयावा हो जाएगी देखिए सीवान से स्पेशल रिपोर्ट पर शीवान में लगतार कोरोना पोजीटिव मरीज संख्या बढ़ती जा रही है और शीवान में अभी बिहार में सबसे ज्यादा सोलम पोजीटिव पाए गये हैं इसकी authentic सुचना भी मिल चुकी है, सीवान के सिविल सर्जा ने बताया है कि सोलम मरीज पाए गए हैं, ऐसे में लगातार मरीजु की संख्या बढ़ना सीवान के लिए बहुत ही घातक होता जा रहा है हमारे साथ अस्थानी हैं, इनसे जानते हैं कि क्या बेवस्ता है यहां कि जो बेवस्ता है परसासन को इस चांच में मदद कर रहा है ताकि परसासन के किसी भी तरह से कोई दिकत ना हो बिल्कुल समस्या है किसी तरह कि ना हो इसको लेकर परसासन बिल्कुल चुछ दुरूस्त है और आप देख भी सकते हैं कि बिल्कुल परसासन और अस्तानी अधिकारी जो हैं जो यहां डिप्यूट किये गए हैं सब लोगो को लगा दिया गया है पूरे सीमा को ब्लॉक कर ऐसे में जिला परसासन के पास और वस्ता की जो थे थाकि यह में रोका जा सके या इस पर बीराम लगा सके जोता है की जरूरत है हमें सजग रहने की हम साधाओं रहने की हम रोग जागरुक होने की ताकि इस महमारी से हम बस सके और लोगों को भी बचा सके सिवान से कैमेरा परशन आसीज के साथ अकाश नियुज वियोज